प्याज का दाम बढ़ने की वजह स्थानीय तौर पर इसकी सप्लाई में कोई रुकावट नहीं है, क्योंकि प्याज के व्यापार से जुड़े लोगों के अनुसार खेत से मंडी में इसकी सप्लाई सामान्य है। उनके अनुसार देश में प्याज का दाम बढ़ने का कारण पड़ोसी देश भारत की ओर से प्याज के निर्यात पर लगाई गई पाबंदी है। यह पाबंदी भारतीय बाजार में प्याज की दर को काबू में रखने के लिए लगाई गई है। भारत से प्याज के निर्यात पर पाबंदी ने पाकिस्तान में प्याज के दाम पर असर डाला है और उसकी कीमत स्थानीय बाजार में पिछले एक माह के दौरान डेढ़ सौ रुपये, लगभग पैंतालीस भारतीय रुपये प्रति किलो से बढ़कर कुछ शहरों में दो सौ सत्तर रुपये, करीब अस्सी भारतीय रुपये प्रति किलो तक हो चुकी है। आपको बता दें कि भारत की ओर से 8 दिसंबर 2023 को प्याज के निर्यात पर पाबंदी लगा दी गई। भारत की ओर से प्याज के निर्यात पर पाबंदी का मकसद अपने स्थानीय बाजार में प्याज के दाम को बढ़ने से रोकना था ताकि स्थानीय उपभोक्ताओं को कम कीमत पर प्याज मिल सके। हालांकि पाकिस्तान भारत से प्याज आयात नहीं करता, लेकिन इस पाबंदी ने पाकिस्तान में भी प्याज की कीमत पर असर डाला है। All Pakistan fruits and vegetable exporters importers and merchants association ने इस बारे में कहा कि भारत से प्याज के निर्यात पर पाबंदी के कारण पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स को दुनिया के विभिन्न देशों से प्याज के बड़े ऑर्डर्स मिले हैं। उन्होंने कहा कि क्योंकि विदेशी मंडियों में प्याज की ज़रूरत है तो भारत से प्याज की सप्लाई बंद होने के बाद उन्होंने पाकिस्तान का रुख किया और यहां से माल लेना शुरू किया। फल और सब्जी निर्यातकों का कहना है कि जब भारत की ओर से पाबंदी लगाई गई थी तो उस समय स्थानीय थोक बाजार में एक मन प्याज की कीमत छह हजार से साढ़े छह हजार रुपये के बीच थी, जो पिछले एक महीने में बढ़कर नौ हजार रुपये प्रति मन से भी ऊपर चली गई है। पाकिस्तान में सांख्यिकी संस्था की ओर से खाद्य पदार्थों की साप्ताहिक कीमतें इकट्ठा की जाती हैं और इसकी बुनियाद पर महंगाई की दर तय की जाती है। सांख्यिकी संस्था की ओर से प्याज के दाम के आंकड़े बताते हैं कि जब भारत की ओर से प्याज के निर्यात पर पाबंदी लगाई गई थी तो उस समय पाकिस्तान में एक किलो प्याज का दाम औसतन डेढ़ सौ रुपये के लगभग था। यह दाम पाकिस्तान के विभिन्न शहरों में विभिन्न दामों का औसत है। लेकिन एक महीने के बाद देश में प्याज की औसत कीमत दो सौ बीस रुपये तक चली गई, जबकि देश के कुछ हिस्सों में इसकी कीमत दो सौ सत्तर रुपये प्रति किलो या उससे भी ऊपर है। कराची फल और सब्जी मंडी में एसोसिएशन ने बताया कि इस समय बलूचिस्तान की फसल खत्म हो चुकी है और सिंध से सप्लाई हो रही है। उनके अनुसार अगर पाकिस्तान से प्याज इसी तरह निर्यात होता रहा तो डर है कि इसका दाम और बढ़ेगा। Bureau report, market times TV.